हेलो गाइस कैसे हैं आप सब आई होप कि आप सब ठीक हैंगे तो गाइस मेरा नाम है गगन और आप देख रहे हैं मेरा चैनल गेटेक गाइस आज किस वीडियो में आपको बताऊंगा कि गर आपने कोई उस तरह एपलिकेशन से उस तरह डोट कॉम पर किसी भी आईटम का ओडर किया है और आप उस आईटम को कैंसल करना चाते हैं यानि कि आप अपने ओडर को कैंसल करना चाते हैं यानि कि आप अपने ओडर को क चार्ट करते हैं वीडियो स्टार्ट करने से पहले गाईस आप सभी से रिक्वेस्ट करूँगों कि अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर आप चैनल पर नए है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिजिए और साथ ही साथ वेल आपको इस तरह एप्लिकेशन शोग रहोगा आपने इसको ओपन करना है जब आप इसको ओपन करेंगे तो आपको इस प्रिखार से इंटरफेस इसका दिखाई देगा सबसे पहले आप पोच जाएंगे इसके home page पे यहाँ पे दोस्तों आपने अपने order को cancel करने के लिए आपने इस पर किलिक करना है, जब गाईस आप इस पर किलिक करेंगे तो यहाँ पर आपने जो भी ओडर्स कर रखा होगा वो आपको शो हो जाएगा, तो अभी आप देख रहे होंगे कि यहाँ पर मैंने एक यह Beard Growth Oil का एक ओडर किया था मैंने, जिसकी डेट है 27 जुलाई में मैं इसको order किया था, तो यहाँ पर यह शो हो रहा है, आप इस पर किलिक करेंगे तो आप देख सकते हैं यह product है, जो कि 300 इन्यान में value थी इसकी और मेरे को 40 रुपीज का discount मिला था, तो अब मैं आपको इसको cancel करके दिखाता हूँ, तो cancel करने के लिए दोस्तों आपको एक view details वाला button दिखाई दे रहोगा, आपने इस पर click करना है, जब आप इस पर click करेंगे तो आप यहाँ पर आपको cancel order का button दिखाई देगा, और मैंने इस order की जो payment करी थी, वो online payment करी थी, अपने credit card से, तो आप मैं इसको cancel करता हूँ, cancel वाले button पर मैंने इसको click कर दिया है, अब यहाँ पर 3-4 order आपको option देखने के लिए मिलेंगे, नहीं चाहँ अधर का भी आपको option देखने के लिए मिलेगा, और आप यहाँ पर comments कर सकते हैं, जो भी आपको issue है, कि सब जीसा आप cancel कर रहे हैं इस order को आप select कर सकते हैं, तो मैंने यहाँ पर सबसे पहला option को select कर लिया, order placed in rust, तो यहाँ पर अब मैं confirm cancellation वाले बटन पर click करूँगा, तो यहाँ पर मैं click कर दिया, confirm cancellation वाले बटन पर, अब यहाँ पर यह मेरा order cancellation की processing में है, तो अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं, कि जो मेरा order है, वो cancelled हो गया, यहाँ पर लिखा भी आगया है कि order cancelled, तो इस परकार से guys आपने अपने order को cancel कर लेना है, तो guys देखा आपने की order को cancel करना कितना easy है, आप आसान तरीके से अपने order को cancel कर सकते हैं, order cancel करने के बाद जो आपने payment करिये order की, अगर आपने अपने credit card या net banking या किसी भी wallet या UPI के थुरू payment करिये, तो उस order की payment भी आपको 24 hours में आपके account म यानि back to source, जिस mode से आपने payment के था, उसमें आपको return मिल जाएगी, तो इस परकार से आपने अपने order को cancel करना है, तो guys अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो, तो please वीडियो को like and share जरूर कीजेगा, और अगर आप मुझे कुछ पूछना चाते हैं, आपकी कोई भी query या को जो भी कोई problem है, आप मुझे comment कर सकते हैं, मैं आपको definitely reply करूँआ, तो friends अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो, तो please वीडियो को like कर दीजेगा, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, और आपने हमारे चैनल को अभी तक subscribe ने किया, तो please मेरे चैनल को subscribe कर लिजे, तो